आज के इस video में जानेंगे phonePe se upi id delete kaise karte hain। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले phonePe को ओपन करेंगे, प्रोफाइल में जाएंगे, इसको क्लिक करेंगे। पेमेंट मेथड, यहाँ पे आप जितने Bank account को लिंक किए रहेंगे यहाँ पे सब शो हो जाएगा। आपको जिस particular account की upi id को डिलीट करना है उसको सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पे आप जितने upi id को क्रिएट किए रहेंगे यहाँ पे सब शो हो जाएगा। आप चाहें तो न्यू upi id को क्रिएट कर सकते हैं। यहाँ पे आपको तीन ऑप्शन दिया हुआ है, at the rate A X L, Axis bank की upi id, I B L I C I C I bank की upi id और Y B L S bank की upi id। यहाँ प्लस आइकन पे क्लिक करके आप जो है क्रिएट कर सकते हैं। upi id को डिलीट करने के लिए यहाँ पे आइकन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे नीचे शो हो जाएगा delete upi id successfully. अब आपकी upi id जो है सक्सेसफुली deactivate हो गई है। अगर आप पुनः इसको एक्टिवेट करना चाहते हैं तो एक्टिवेट बटन पे क्लिक करेंगे और इसके बाद आपकी upi id जो है पुनः एक्टिवेट हो जाएगी। दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिए, कमेंट करिए एंड साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thanks for watching.